नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर जिसका नाम है TV news with fashion twist. So आज है day 6 जहां सब अपनी अपनी कहानी शेयर कर रहे हैं, पर जब सना मकबूल ने अपनी कहानी शेयर की तो सब शॉक हो गए और इमोशनल भी हो गए। उन्होंने बताया कि कोविड के टाइम एक कुत्ते ने उनको लिप्स पे काट लिया, जिससे उनको 125 टाके आए और उसी के चलते उनको ये लिप्स पे जो निशान है ये उसी की वजह से है। फिर रणवीर को भी बुरा लगा क्योंकि उन्होंने सना के लिप्स के ऊपर कमेंट जो किया था। फिर आगे चलते हैं, पायल मलिक ने भी अपनी कहानी बताई कि उनकी जो है वो कैसे तैयारियां कर रही थी कृतिका मलिक और अरमान की शादी की। तैयारियां तो स्टार्टिंग में उन्होंने कर दी, लेकिन बाद में उनको बड़ा फील हुआ कि ये क्या कर रही हैं, क्या क्यों कर रही हैं। तो ये कहानी बताते बताते वो भी इमोशनल हो गई और काफ़ी देर तक रोती रही। उनको भी सबने संभाला, अरमान भी आया उनको चुप कराने के लिए। फिर इस बार बिग बॉस खेल रहे हैं गेम अलग तरीके से, जहां मिड वीक घर से नीरज को बेघर करने के बाद आज दूसरा नॉमिनेशन हुआ जो कि बिल्कुल अलग तरीके से था। यहाँ कंटेस्टेंट्स को पेड़ के पास जाकर उन सदस्यों का नाम लेना था जिनको वह घर से बेघर करना चाहते हैं। तो घर वालों ने वैसे ही किया, लेकिन जैसे ही कंटेस्टेंट पेड़ के पास जाकर जो नाम लेते हैं वो नाम गूंजता है और सबको सुनाई देता है, जिससे यह पता चल जाता है कि कौन किसको नॉमिनेट कर रहा है। तो यह नॉमिनेशन की प्रक्रिया ख़त्म होती है और इस हफ्ते 5 सदस्य नॉमिनेट होते हैं जो कि हैं अरमान, पायल, दीपक, शिवानी, सना सुल्तान एंड साई केतन। और अरमान विशाल से नाराज़ भी होते हैं क्योंकि विशाल जो हैं उन्होंने अरमान को नॉमिनेट जो किया होता है और इनकी लड़ाई काफ़ी बढ़ जाती है, जिससे विशाल अरमान को नॉमिनेट करने का यह रीज़न देते हैं कि कोई और सदस्य नहीं था नॉमिनेट करने के लिए, इसलिए किया। और फिर अरमान भी बोल देते हैं कि मुझे कच्ची रोटी नहीं चाहिए, पकी हुई लूँगा। तो ये बात काफ़ी बढ़ जाती है और दोनों ही एक दूसरे को काफ़ी उल्टा सीधा बोलते हैं। घर वाले भी इनको चुप कराने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये कंट्रोल में नहीं आते हैं और खूब ही ज़्यादा उल्टा सीधा, इवन लवकेश भी आके अरमान को चुप कराने की कोशिश करते हैं, जिसमें विशाल लवकेश को ही चुप करा देते हैं। तो इनकी लड़ाई जो है वो काफ़ी हद तक काफ़ी देर तक ही चली। फिर बिग बॉस नया खेल खेलते हैं जिसमें वह बाहर वाले को कर देते हैं चेंज। सना के बदले हो जाते हैं इस बार साई केतन। साई केतन को बिग बॉस बाहर की गॉसिप भी मैसेज के थ्रू भेज देते हैं, जिसमें लिखा होता है कि लव कटारिया वह एलविश को कॉपी कर रहे हैं और लोग उनको जोकर बोल रहे हैं। फिर हम बात करें शिवानी की, तो शिवानी भी इस बार गेम पक्का खेल रही हैं। अब वह आग लगाने का काम कर रही हैं, वह इधर की उधर लगा रही हैं। वह सोच रही हैं कि ये करके वो जीत जाएंगी, बट जो कि बहुत ही ज़्यादा वह गलत कर रही हैं। इवन वो उनको बात करने की बिल्कुल तमीज़ नहीं है, वो किसी को भी कुछ भी बोल देती हैं और फिर बाद में अपनी गलती भी नहीं मानती हैं। सो दोस्तों, अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही हो मेरी बिग बॉस की, तो मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजिए। और आप डेली जो बिग बॉस में हो रहा है वो क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है जानना चाहते हैं तो बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Bye bye, thank you.